Hello, welcome to Prince Civil Service. स्वागत है आपका हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, जो कि हम Rajasthan Geography का कवर करें। Rajasthan Geography में अब तक हमने क्या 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 चीज़ें कवर कर ली हैं, ये हम ऑलरेडी दो बार रिवाइज कर चुके हैं। तो इसके अंदर हमने क्या क्या टॉपिक देखे थे, twenty third and half north latitude. इसके बाद हमने क्या देखा था कि ऑल ओवर इंडिया में से कहाँ कहाँ से आपकी जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है पास होती है। नियरली सेवन स्टेट है जिनके बारे में हम दो से तीन बार पढ़ चुके हैं, राइट। एंड ये भी एक बेसिक इन्फॉर्मेशन हम पढ़ चुके हैं, सबसे लंबा दिन और किस किस दिन डे एंड नाइट इक्वल होती है, सबसे लंबी रातें कौन कब होती हैं, और अगर 21 जून को ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे सन की जो सनरेज आ रही है बिल्कुल वर्टिकल फॉल हो रही है, तो सबसे ऑब्लिक कहाँ पे होंगे, गंगानगर। ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। उसके बाद हमने कल के लेक्चर के अंदर क्या देखा था, कल के लेक्चर के अंदर हमने देखा जो Rajasthan है उसका जो टेरिटोरियल एक्सटेंशन है, यानी हम अगर बाउंड्री की बात करें तो Rajasthan की बाउंड्री है उसके बारे में हमने कल पढ़ा था। और उसमें भी हमने किसके बारे में पढ़ा था, हमने रेड क्लिफ लाइन और जो इंटरनेशनल लाइन है उसके बारे में पढ़ा है। यानी कि जो आपकी Rajasthan की बॉर्डर है, Rajasthan की बॉर्डर सिर्फ और सिर्फ टेरिटोरियल है, यानी इसको हम लैंडलॉक स्टेट भी बोल सकते हैं। लैंडलॉक स्टेट वो होता है जिस जिसकी तकरीबन तकरीबन सारी जो बाउंड्रीज है या फिर जो उसका एंटायर जो बॉर्डर है सिर्फ और सिर्फ किसको टच करता है, और लैंड को टच करता है, और उसका जो कनेक्शन है किससे ना हो, कोस्टल से ना हो। That's why here is mention the coastal border it's zero. And if we talk about the territorial range, the territorial range means the length of the uh, border of the Rajasthan, it's 5920 kilometer, 5920 kilometer. Out of that uh, you can bifurcate into two, uh, two part. First one is international. International में कितनी किलोमीटर होंगी आपकी, 1070 किलोमीटर। और इंटर स्टेट में, इंटर स्टेट मतलब जो इंडिया के ही स्टेट है उनके साथ टच होती है, और ये कितनी है, 4850 किलोमीटर। और इसमें से अगर हम यहाँ पे कंप्लीट देखें, स्टार्ट कहाँ से होती है आपकी इंटरनेशनल बाउंड्री, हिंदूमल कोट से स्टार्ट होती है, और ये वे फॉरवर्ड यहाँ पे बीकानेर में इस पर्टिकुलर पॉइंट पे जाके खत्म होती है, राइट। और इसके अंदर हमने क्या देखा है कि जो बीकानेर है, बीकानेर की जो बाउंड्री है सबसे छोटी है, नियरली 168 किलोमीटर है जो कि टच करती है। उसके बाद आपके बीकानेर के बाद कौन से आती है, बीकानेर के बाद आता है आपका बाड़मेर, देन आपका गंगानगर, देन आता है आपका हम्म बिल्कुल सही जवाब जैसलमेर। जैसलमेर की नियरली 464 किलोमीटर की लेंथ है जो कि टच करती है इंटरनेशनल बॉर्डर। और जब हम इंटरनेशनल बॉर्डर की बात करते हैं, Rajasthan की जो इंटरनेशनल बॉर्डर है उसका क्या नाम है, Red Cliff line. Red Cliff line को अनाउंस कब किया गया था, यानी कि उसको डिमार्केट कब किया गया था, खींचा कब गया था, it was demarcated on the 17 August 1947। And जो ये 17 अगस्त 1947 को डिमार्केट की गई है, ये रेड क्लिफ लाइन सिर्फ और सिर्फ Rajasthan के लिए नहीं है। यहाँ पे हम Rajasthan की स्टडी कर रहे हैं इसलिए हम Rajasthan के ऊपर मेजर फोकस है हमारा। अगर हम चेक करें कि जो रेड क्लिफ लाइन है किन किन स्टेट्स को टच करती है, उसमें आता है आपका पंजाब, Rajasthan, गुजरात, और यूनियन टेरिटरी आपकी दो आती हैं, जम्मू कश्मीर and Ladakh. And if we talk about the length of the Jammu uh, this Radcliffe line, the total length of Radcliffe line is 3310 kilometer and out of that 1070 kilometer is touch with Rajasthan. यानी कि Rajasthan के साथ कितने आ, कितना परसेंट शेयर करता है, यानी कि वन थर्ड जो रेड क्लिफ लाइन है उसकी जो लेंथ किससे टच करती है, Rajasthan की। इसमें अगर मैं बात करूं सबसे छोटी डिस्ट्रिक्ट कौन सी है रेड क्लिफ लाइन पे Rajasthan की, वो है गंगानगर यानी श्री गंगानगर। और सबसे बड़ी डिस्ट्रिक्ट कौन सी है, जैसलमेर। एंड यहाँ पे गंगानगर का कौन सा विलेज या फिर कौन सा पर्टिकुलर एरिया है जो टच करता है, यानी इनिशियल पॉइंट कौन सा है, वो है हिंदूमल कोट, ऑलरेडी बता दिया आपको। नेक्स्ट आता है आपका भागल विलेज जो कि कहा है आपका बास, ये बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है। इसके बाद हमने क्या कवर किया है, जो गंगानगर है, यानी कि इसकी मैं बात कर रहा हूँ, गंगानगर आपका नियरली 210 किलोमीटर, ये 168 किलोमीटर और ये 464 किलोमीटर। और नेक्स्ट आपका आता है बाड़मेर। आई थिंक मैंने इससे पहले सीक्वेंस थोड़ा सा गलत बता दिया। हाँ, इसके ऊपर कल हमने एमसीक्यू भी किया था। अगर आपसे ये पूछा जाए कि अरेंज करना है on the basis of length, यानी स्मॉल से लॉन्ग की तरफ जाना है, 168 यानी कि सबसे पहले कौन सा आएगा आपका बीकानेर, फिर उसके बाद आएगा आपका गंगानगर दूसरे नंबर पे, फिर उसके बाद थर्ड पे आएगा आपका बाड़मेर एंड फोर्थ पे आएगा आपका कौन सा, फोर्थ पे आएगा जैसलमेर। आज हम क्या कर क्या क्या चीज़ें कवर करने वाले हैं, आज पाकिस्तान की साइड से कौन से कौन से विलेज है जो टच होते हैं उनके बारे में हम बात करने वाले हैं। टोटल कितने डिस्ट्रिक्ट है जो पाकिस्तान की टच होती है, सिर्फ और सिर्फ हम किसके प्रोस्पेक्टिव से पढ़ रहे हैं, हम सिर्फ और सिर्फ पढ़ रहे हैं Rajasthan के प्रोस्पेक्टिव से। ऑल्दो और भी बहुत सी डिस्ट्रिक्ट है टच हो सकती है, लेकिन हम Rajasthan के प्रोस्पेक्टिव से पढ़ते हैं तो कितनी डिस्ट्रिक्ट है पाकिस्तान की टच होती है, नाइन डिस्ट्रिक्ट है। उसमें से जो तीन डिस्ट्रिक्ट है वो किसकी है, पंजाब प्रोविंस की है। पंजाब प्रोविंस की कौन सी है, बहावलनगर, बहावलपुर और रहीमा खान, ठीक है। ये आपकी तीन डिस्ट्रिक्ट है पंजाब प्रोविंस की जो कि टच करती है किसको, Rajasthan को। और Rajasthan के कितने डिस्ट्रिक्ट है, वो चार हैं जो कि टच करती है। और छह डिस्ट्रिक्ट किसकी है, सिंध प्रोविंस की है। सिंध प्रोविंस की कौन सी है, घोटकी, सूकर, ठीक है, ये यहाँ पे मेंशन है। उसके बाद खैरपुर, सांगर एंड उमरकोट, थार पारकर। अगर मैं थार पारकर की बात करूँ, यहाँ पे Rajasthan में एक कैटल की वैरायटी भी है, ब्रीड भी है, जो कि काउ की थार पारकर एक ब्रीड है यहाँ पे Rajasthan की और यहाँ की लोकल है थार पारकर, ठीक है। ये हम पढ़ेंगे, ये आपका आएगा शायद डेयरी से रिलेटेड जो हमारा एक टॉपिक है उसके अंदर हम थार पारकर से रिलेटेड इन डेप्थ पढ़ेंगे। जैसे यहाँ पे आपको मिले कानक्रेज मिल जाएगी, थार पारकर मिल जाएगी, राठी मिल जाएगी। ऑलरेडी ऑल्दो जो राठी है प्रिसाइजली यहाँ की नहीं है, लेकिन यहाँ पे उनका यूज़ किया जाता है किसके लिए, मिल्किंग के लिए, राइट। अच्छा, ये इंपॉर्टेंट आपका रह गया। अभी तक हमने क्या क्या चीज़ें कवर कर लिया, हमने ये चीज़ें कवर की है। Rajasthan की चार डिस्ट्रिक्ट है जो कि टच करती है किसको, पाकिस्तान को, गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और लास्ट कौन सी है, बाड़मेर। पंजाब प्रोविंस की यानी कि पाकिस्तान की कितने डिस्ट्रिक्ट है टोटल, दो डिस्ट्रिक्ट है, सॉरी दो प्रोविंस है और नो डिस्ट्रिक्ट है जो कि टच होती है। पंजाब प्रोविंस के अंदर सबसे पहले आपकी आती है बहावल नगर, उसके बाद आती है बहावलपुर, फिर उसके बाद आती है रहीम यार खान। नेक्स्ट आती है आपके सिंध प्रोविंस, सिंध प्रोविंस में आपकी आती है घोटकी, फिर उसके बाद सुकर, फिर उसके बाद खैर खैरपुर, देन आपका आता है सांगर, उमरकोट एंड लास्ट में आती है थार पारकर, जो नेम बिल्कुल मैच करता है आपका, जो Rajasthan के अंदर एक काउ की ब्रीड मिलती है उसका भी सेम नाम है थार पारकर। तो आप इस तरीके से क्या कर सकते हैं, कनेक्ट करके नामों को याद कर सकते हो। हाँ, अभी आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा, सर ये ज़िंदगी में पहली बार सारे नाम पढ़ रहे हैं, इनको याद कैसे करना है? सिंपल सा सोल्यूशन है, बार बार याद करके, ठीक है। नेक्स्ट जो आ, ये रेड क्लिफ लाइन है, नाम बता दिया था कि आ, किसके ऊपर एक लॉयर थे ब्रिटिश के, उनके नाम के जो सबसे लास्ट जो उनका वर्ड था, यानी सरनेम आप बोल सकते हो, या फिर उनके नाम में से ही ये पिक किया गया और वहीं से ये आया है रेड क्लिफ, ठीक। तो कौन से कौन से यहाँ पे मेंबर्स थे? जस्टिस मेहर चंद एंड तेज सिंह, ठीक है। जिस टाइम रेड क्लिफ लाइन बनाई जा रही थी या जो रेड जो रेड क्लिफ लाइन है उसका डिमार्केशन किया जाता किया जा रहा था, तो कौन कौन रिप्रेजेंटेटिव थे, ये दो नाम है, याद रखिएगा, आपको बहुत हेल्पफुल रहेगा ये जब भी आप एलिमिनेशन करेंगे। हाँ, नेक्स्ट ये पूछा जा सकता है जो रेड क्लिफ लाइन है उसकी डायरेक्शन क्या है। डायरेक्शन अगर हम यहाँ पे देखें, ये कौन सी डायरेक्शन हो गई, नॉर्थ, और ये कौन सी डायरेक्शन हो गई, वेस्ट। तो ये जो रेड क्लिफ लाइन है इसकी प्रिसाइज डायरेक्शन क्या हो गई, नॉर्थ वेस्ट, और सेम यहाँ पे लिखा हुआ भी हुआ है। नेक्स्ट आगे चले, ठीक है। इसके बाद हमारा स्टार्ट होता है inter state border. Inter state border मतलब जो आपका Rajasthan है किसके साथ टच होता है, इंटरनेशनल। उसके बाद किससे स्टार्ट होता है, इंडिया के स्टेट्स के साथ। स्टार्ट कहाँ से होता है, पंजाब से स्टार्ट होता है। पंजाब के बाद आता है आपका हरियाणा। पंजाब की दो डिस्ट्रिक्ट है जो कि टच होती है, कौन सी कौन सी है बताया था, फाजिलका और मुक्तसर साहिब। उसके बाद स्टार्ट होता है आपका हरियाणा। हरियाणा में आ जाता है आपका महेंद्रगढ़, भिवानी और रेवाड़ी। फिर उसके बाद दोबारा से महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, भिवानी, दादरी, चेक करना पड़ेगा मेरे को दादरी। टोटल सात है। लास्ट में आप, आपका आएगा मेवात जो कि टच करता है, सो बिल्कुल जरा सा पार्ट टच करता है मेवात का, राइट। तो ये इनकी प्रॉपर डायरेक्शंस है जो लिखी हुई है, यानी कि हरियाणा। अगर आपसे पूछा जाए कि हरियाणा कौन सी डायरेक्शन में है या किस डायरेक्शन से टच करता है, नदर्न डायरेक्शन में आपको मिलेगा पंजाब और नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में आपको कौन सा स्टेट मिलेगा, हरियाणा। अब बात करते हैं नॉर्थ ईस्ट, मतलब कि ये हो गया नॉर्थ और ये हो गई कौन सी डायरेक्शन, ईस्ट। तो अगर हरियाणा तकरीबन यहाँ से स्टार्ट हो जाता है आपका हरियाणा, यहाँ तक आता है आपका, नहीं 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 भरतपुर तक आता है यहाँ तक। ये जो लोकेशन है, ये जो पूरी लोकेशन है कौन सी डायरेक्शन में आ रही है, ईस्ट डायरेक्शन में आ रही है, तो इसलिए इसको हम क्या बोलते हैं, नॉर्थ ईस्ट। कहाँ मिस हो गया भाई, हम्म ये रहा। प्रॉपर ईस्ट डायरेक्शन में कौन सा आपको स्टेट मिलेगा, उत्तर प्रदेश। साउथ ईस्ट में, साउथ ईस्ट यानी कि मध्य प्रदेश। अगर मैं यहाँ पे साउथ ईस्ट की बात करूं, ये हो गया आपका साउथ ईस्ट, और ये हो गया प्रॉपर ईस्ट, ये हो गया आपका नॉर्थ ईस्ट, और ये हो गया आपका नॉर्थ रीजन यानी नॉर्थ डायरेक्शन, ये हो गया आपकी ईस्ट, ये हो गया साउथ ईस्ट, और यहाँ पे जो आपका गुजरात है ये कहाँ हो गया आपका साउथ डायरेक्शन में, राइट। ये मेंशन भी है आपका प्रिसाइजली, अगर आप और ध्यान से देखें तो ये साउथ वेस्ट भी हो जाता है, ठीक है। इसके बाद अगर मैं यहाँ पे पंजाब प्रोविंस की बात करूँ, ऑलरेडी बात कर चुके हैं, जो पंजाब प्रोविंस है उसकी जो बॉर्डर है सबसे छोटी है जो आ, किसके साथ टच होती है, Rajasthan के साथ। Rajasthan की भी दो डिस्ट्रिक्ट है जो टच होती है और पंजाब की भी दो डिस्ट्रिक्ट है जो टच होती है। पंजाब की दो डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे मेंशन है, फाजिलका एंड मुक्तसर, जो कि टच होती है। एक बार हम इसको अगर मैप के अंदर देखें तो ये जो पूरा एरिया है ये किसका है, ये है पंजाब का, ठीक है। यहाँ से लेकर के यहाँ तक तकरीबन ये जो एरिया इस तरीके से पंजाब आपका आता है। तो ये जो एरिया है ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट हो गई आपकी, इस तरीके से ना बना के मैं प्रॉपरली यहाँ पे लिख देता हूँ। ये हो गई आपकी, ये जो डिस्ट्रिक्ट लिखी जा रही है Rajasthan की है, गंगानगर, और ये हो गई आपकी हनुमानगढ़। यहाँ पे क्वेश्चन क्या पुट किया जाता है या क्या आपसे पूछा जा सकता है, हनुमानगढ़ की जो बाउंड्री है, ठीक है, क्या वो कंप्लीट बाउंड्री हनुमानगढ़ की टच करती है पंजाब को? आंसर है नो, सिर्फ पार्शियल बॉर्डर टच करता है। और टोटल गंगानगर और इसके हनुमानगढ़ की लेंथ अगर हम कैलकुलेट करें या फिर फाइंड आउट करें तो ये कितनी है, 89 किलोमीटर है जो कि टच करती है, राइट। तो यहाँ पे हमने दो चीज़ें देखी अभी तक, लेंथ कितनी है बॉर्डर की, उसके बाद कौन सी कौन सी डिस्ट्रिक्ट है किसकी, पंजाब की और Rajasthan की। Rajasthan की डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे मेंशन है गंगानगर एंड हनुमानगढ़, जो कि टच करती है किसको, पंजाब को, राइट। हाँ, हेडक्वार्टर जो गंगानगर है हेडक्वार्टर वो पंजाब के बॉर्डर से दूर है, ठीक है, पास में नहीं है उसके। नेक्स्ट अगर हम देखते हैं यहाँ पे कौन सा स्टेट, ये मेन स्टेट है, main state in the sense तकरीबन जो भी आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं वो यहाँ से बहुत ज़्यादा होती हैं, क्योंकि इकोनॉमिक एक्टिविटी बेसिकली हरियाणा और Rajasthan में सिमिलर कौन सी है, जो गाय हैं या फिर जो हमारी कैटल है या फिर जिसको हम लाइव स्टॉक बोलते हैं, उनके बीच में ट्रांसफ़र बहुत ज़्यादा होता है हरियाणा और Rajasthan के बीच में। ऑल्दो बाकी स्टेट्स के साथ भी होता है, लेकिन जो प्रोमिनेंटली है यहीं पे आपको देखने को मिला है, क्योंकि जो हरियाणा है, हरियाणा की एक बफेलो की वैरायटी है जिसको हम मुर्रा बोलते हैं, और वो यहाँ पे सबसे ज़्यादा क्या की जाती है, एक्सपोर्ट की जाती है, ठीक है। तो हरियाणा की कितनी डिस्ट्रिक्ट है, सात डिस्ट्रिक्ट है, और Rajasthan की भी कितनी है, सात डिस्ट्रिक्ट। तो यहाँ पे अगर हम मैप में देखें, ये हो गया हनुमानगढ़, ठीक है, मैं इस तरीके से मार्क करते जा रहा हूँ। ये है हनुमानगढ़ जो कि टच करता है किसको, हरियाणा को। ये हो गया चूरू, शेड करूँ या नाम लिखूं, नाम लिख देते हैं, ये हो गया आपका हनुमानगढ़, राइट। उसके बाद ये हो गया चूरू, देन झुंझुनू, ये हो गया Sikar. एक और चीज, Sikar का बिल्कुल छोटा सा हिस्सा टच करता है किसको, हरियाणा को। ये हो गया जयपुर, पिंक सिटी, ठीक है, जयपुर। ये हो गया अलवर। ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट है, मैप प्रैक्टिस किए तो आ गया होगा नाम, ये है भरतपुर। भरतपुर में एक सेंचुरी भी है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है या टाइगर रिजर्व है। आंसर करना कमेंट में क्या चीज़ अवेलेबल है यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपकी टोटल सात डिस्ट्रिक्ट है जो कि किसके साथ टच होती है। मैं डिफरेंट कलर यूज़ करके यहाँ पे शेड कर रहा हूँ। एक बार दोबारा से रिकॉल कर लेते हैं कौन सी कौन सी डिस्ट्रिक्ट का टच होती है। सबसे पहले आपकी आती है हनुमानगढ़, देन आती है चूरू, उसके बाद आती है आपके यहाँ पे झुंझुनू, देन आती है Sikar, Sikar के बाद है जयपुर, जयपुर के बाद है अलवर, देन आता है लास्ट में यहाँ पे भरतपुर, जो कि बॉर्डर किसके साथ टच करते हैं, हाँ बताइए किसके साथ टच करती है, हरियाणा के साथ। हरियाणा पढ़ रहे तो वही तो बताएंगे आप। हरियाणा की कौन सी कौन सी है, रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, भिवानी, हिसार, चार पढ़ लेते हैं सबसे पहले। आपकी सबसे पहले जो चार है वो कौन सी है, रेवाड़ी दूसरे नंबर पे, रेवाड़ी के बाद महेंद्रगढ़, उसके बाद भिवानी, उसके बाद हिसार, ठीक है। उसके बाद आती है आपकी सिरसा, सिरसा के बाद है फतेहाबाद, उसके बाद है मेवात। यानी अगर हम यहाँ पे कलर चेंज करते हैं, सबसे पहले आपकी आ, कौन सी डिस्ट्रिक्ट आएगी, हाँ रेवाड़ी सबसे पहले तो नहीं आएगी, वैसे रेवाड़ी सबसे पहले नहीं आएगी, ठीक है। टोटल जो आपकी सेवन डिस्ट्रिक्ट्स हैं, क्योंकि जो आपका महेंद्रगढ़ है ये कौन सी डायरेक्शन में आता है, साउथ डायरेक्शन में आता है हरियाणा की। उसके बाद भिवानी, हिसार, सिरसा, फतेहाबाद, मेवात, ठीक है। कल के जो क्लास रहेगी आपकी स्पेशल क्लास रहेगी, जिसके अंदर जितने भी हम यहाँ पे स्टेट बॉर्डर्स कवर करने वाले हैं, नहीं कल नहीं रहेगी, ये आपको एक से दो दिन में मिल जाएगी, जिसके अंदर हम जितने भी स्टेट्स कवर कर रहे हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ एक एक्स्ट्रा स्पेशल क्लास होगी, जिसमें इंटरनेशनल और जो स्टेट बॉर्डर्स हैं उनकी मैप प्रैक्टिस होगी ओनली एंड ओनली। ये सिर्फ मैं आपको नोट्स की फॉर्मेट में प्रोवाइड कर रहा हूँ ताकि आप इनको एक बार पढ़ के जो ये वर्ड्स है गो थ्रू कर लो, ताकि क्लास में जब आप मैप पॉइंटिंग करें तो वो ईजी रहे आपके लिए, राइट। कुछ कीवर्ड्स हैं या फिर जो फैक्चुअल क्वेश्चन है, कौन सी डिस्ट्रिक्ट का जो हेडक्वार्टर है सबसे ज़्यादा दूर है वो है जयपुर, राइट। और कौन सी लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट है जो कि टच करती है किसको, हरियाणा को, या बोल सकते हो या जिसके सबसे ज़्यादा लेंथ है बॉर्डर के, वो है आपके कौन सी है, चूरू। देन आती है सबसे स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट जो कि टच करती है वो है झुंझुनू, ठीक है। अच्छा, आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर ये जो हनुमानगढ़ है छोटा है, बिल्कुल देखो मैप में ध्यान से देखो किसका साइज बड़ा है, हनुमानगढ़ का है चूरू का। तो यानी कि सबसे बड़ी डिस्ट्रिक्ट कौन सी है आपकी जो कि टच करती है किसे, हरियाणा को, वो है चूरू और सबसे छोटी आपकी आ जाती है झुंझुनू, ठीक है। अच्छा एक और बता, बात बतानी है आपको, किन तीन डिस्ट्रिक्ट को मिला के शेखावटी रीजन बोला जाता है? बहुत आसान सवाल है, इजीली आप बता ही दोगे, ठीक है। तो आई थिंक आज के लिए इतना ही बहुत है, या उत्तर प्रदेश भी कवर कर लें? चलो उत्तर प्रदेश को करेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। तो आज के लिए ये दो स्टेट बहुत है, ठीक है। उसके बाद आपके नियरली तीन स्टेट और बच गए, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और और कौन से? हम्म बिल्कुल सही, गुजरात। तो इन तीन स्टेट को करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। और जितना अभी तक हमने पढ़ा है इसको एक बार रिवाइज कर लेना। जैसे ही आपका ये जो इंट्रोडक्टरी पार्ट कंप्लीट होगा तो इसके लिए एक कंप्लीट सेशन मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। दस दस मिनट की वीडियो नहीं होगी वो कंप्लीट आई थिंक थर्टी से थर्टी फाइव मिनट की होगी, जिसमें सारी चीज़ें आपकी एक ही लेक्चर के अंदर रिवाइज हो जाएंगी, ठीक है। टिल देन आप इसको पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास के नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। मेरी तरफ से आप सभी को नमस्ते।